असलाम अलेकुम फ्रेंड्स आप देख रहे हैं टैक्स दोस्ती रिपोर्टिंग वीडियो वाट इस टैक्स दोस्ती टैक्स दोस्ती इस देजिएस्ट वेग्टो एंटर टैक्स नेट ऑफ पाकिस्तान और आज कल शवर्जेदी साहब चेर्मेन एफ बियार और अरॉर प्राम जितनी भी इंडस्ट्रीज हैं उन सारों को चाहिए वो सर्विस इंडस्ट्री है चाहिए उन मैनिफेक्टरिंग है ट्रेडर्स है जो भी हैं उनको टैक्स नेट में लाने की बात करें तो डॉन आज है 1st of August 2019 तो डॉन में ये खबर चपी है कि जी एफबियार ने डॉक्ट जैसे डॉक्टर्स और एंजिनियर्स तो उनको हेल्प करने के लिए ये आज वीडियो है जिसमें हम हेल्प लेंगे एक और यूट्यूब चैनल का फाइनास एक्सपर्ट जिसकी मैं अब भी बात करूँगा लेकिन बेसिकली कल जो है लास्ट डेट है टैक्स फाइलिंग की टैक्स येर 2018 की टैक्स येर 2018 वो साल है जो पिछले साल 30 जून 2018 को खतम हो गया था और इनिशली उसकी लास्ट डेट 30 सप्टेंबर थी फिर एक्स्टेंट होते होते ये वही डेट है जो एक्स्टेंट होती रही है और अभी वो 2 आउगस्ट को आके 2019 को खतम होगी तो अगर अगर आप परिशान हो रहे हैं कि टैक्सियर 2019 जो अभी पिछले कुछ दिन पहले 30 जून 2019 को खतम हुआ है उसकी लास डेट 2nd of August है नहीं जी उसकी लास डेट इंडिविजुल्स और बिजनसेस के लिए यानि डॉक्टर्स एंजिनियर्स और बिजनस्मेन के लिए वो है 30 जून 2019 तो अगर डॉक्टर्स और सर्जन्स और प्रोफेशनल्स यह सोच रहे हैं कि हमें कहां से एल्प मिले तो हमारा टैक्स दोस्ती का तो चैनल है जहां पर आपको पॉपिलर अप्लोड्स और उसके लावा जो रीसेंट अप्लोड्स होती हैं वो जो है बता सकते है फाइनांस अक्ट पे हम एक्स्प्लेंट कर रहे हैं लेकिन हमें यूट्यूब के ओपर और मैं ये जो लोग हमें कॉल करते हैं आईरिस पर रिजिस्टर होने के लिए उनको हम कहते हैं कि यूट्थूब पर अगर आप लेखे हाउ टो रिजिस्टर फ्र आईरस या वो तो आपको बड़े अच्छे चैनल्स बिलेंगे तो ये हैं finance expert और मैं चाहूँगा कि आप इनके चैनल को भी subscribe करें और bell icon को भी दबाएं मैंने प्रेस किया हुआ इन्होंने recently ये देखते हुए कि अब काफी इनके चैनल पर भी चले जाते हैं माशाला इन्होंने काफी काम कर रहे हैं तो ये अब Amnesty के बाद जो है इन्होंने काफी वीडियो लगाना शुरू किया और exactly के NTN कैसे लेना है login, password कैसे बनाना है अपना घर का अड्रेस FBR में कैसे change करना है business का अड्रेस कैसे change करना है Amnesty का चलान कैसे बनाना है और अभी जो है मैं देख रहा था तो income tax return doctors और engineer की कैसे fill करनी है तो then again ये young आदमी है finance expert और इनकी वीडियो को जो है ना देखते हुए मैं इसमें सिर्फ कुछ minor जो है minor चीज़े और जो है के कहते हैं कुछ legal और technical चीज़े मैं जो है ना इसमें वो आपको बताऊंगा ताकि आपको कोई problem ना हो I hope के ये screen आपको नजर आ रही है और basically इन्होंने बताया है के doctors और engineers या कोई भी service provider accountant lawyer भी हो सकता है कैसे अपनी tax return बने तो जहां जहां basically जो जो बाते हैं नहोंने correct बताई है procedure के लिहाज से वो तो मैं इनकी वीडियो continue करूँगा और I hope के ये इनको कोई issue नहीं होगा finance expert को और जहां law के हवाले से कोई correction करनी है या वो कानून आपको पताऊना चाहिए जिस वज़ा से ये बात कर रहे है तो वो मैं explain करूँगा तो hopefully इनकी 30 minutes की वीडियो और उसके ओपर थोड़ी सी मेरी commentary से आप अपनी tax return hood file कर सकेंगे और आपको पताऊगा कि अगर consultant से करवाएंगे तो क्या-क्या documents आपको चाहिए और क्यों चाहिए और आपके circumstances as a service provider गे तो start करते हैं जी बिसमेला करते है आई रह्मानिराहिम हाई फ्रेंस आप देखने हैं finance expert FPR की main site पे जब आप आओगे तो यहाँ पे आपने income tax या IRS इसको देखना है और इस पे click करना है जी बिल्कुल IRS open हो जाएगा यह IRS का login portal अब उन्होंने इसका interface change कर दिया है previous videos में कुछ और था आपने यहाँ पे login करना है आपने अगर NTN और login ID password नहीं लिया तो इस वीडियो को देखने से पहले प्लीज अपना जो NTN login ID password वो लाजमी ले ले लें उसकी description में मैंने वीडियो का link भी दिया है यहाँ पे friends सबसे top पे declaration है जहां से मैं सब form मिलते हैं आपने return के लिए इस top वाला form जो है इसको select करना है इदर period select करना है आपने जिस साल की return file कर रहे हो 2018 की कर रहे हो तो 2018 लिखें 19 की कर रहे हो तो 19 लिखें 19 की अभी return जानी रही जब मैं ये video बना रहा हूँ 2018 की मैं कर चुका हूँ तो ये मुझे allow नी करेगा that's why मैं इसको अभी 14 की जो है ना वो return आपको समझाने के लिए करके दिखा रहा हूँ ये process सेम ही है 2018 में भी ऐसी होगा 19 में भी ऐसी होगा और onward अगर कुछ ये जाएगी तो मैं आपको बता दूँगा जब आप सिलेक्ट करेंगे तो ये return का form आपके सामने डाउनलोड करेगा बिल्कुल सही कह रहे है कि basically 2019 के जो form है जो law है उसके मताबिक hopefully कल 2nd August को जब tax filing खतम हो जाएगी 2018 की तो वो form आएगा तो next Monday से हम भी अपना आपके cases ले रहे हैं 2019 के लिए अब बात ये है कि ये जो तरीका उसने बिल्कुल सही है अपने पहले login पास्ट बना दिया इसी की website पर वो भी तरीके है और उसके बाद जो है अब आप टैक्स रिटर्न फाइल करना चाहरे हैं और टैक्स रिटर्न ये आप देख रहे हैं 114 के return of income फाइल voluntarily for the complete year year आपने choose करना है तो जब आप एक tax year 2014 का मतलब है कि इस साल में ये खतम हो रहा है तो ये उसका time period है 1st July 2013 से शुरू है और 30 जून 2014 को खतम हुआ है ये जो है आपके पास है complete income tax return open होगी अगर आप सिरफ salary person है तो previously declaration में और आपके लिए एक different tax return है लेकिन चुके ये salary income भी show करेगा और अभी business income भी show करेगा यानि कि ऐसे doctors जो job भी कर रहे हैं government में या private sector में और फिर अपनी private practice भी करते हैं तो private practice वाला portion business के tab में जाएगा जैसी ये बताएगा और जो वो salary कमा रहे हैं वो salary के tab में जाएगा और engineers और कोई भी और professional है आप शेफ हैं कुछ है तो इसी तरह होगा अगर आप किसी employer के साथ employer employee के relation में तो उससे आने वाले पैसे salary में जाएगे और salary gross amount पे tax होती है यह जितनी भी आपको salary मिलती है सारे allowance में लाके यह medical allowance की बात करेगा वो मैं इसके बात समझाओंगा और अगर आप अपने boss खुद हैं आप किसी की employment में नहीं है तो आपको आने वाली सारी income यानि आप consultant है तो business में होगा यह return का form आ गया है जिस पे left side पे आपको जो भी income के heads होते हैं जैसे property, business, salary, capital gain, other source, foreign source ही सारी आ रही होती है सबसे top पे salary income आ रही है आपकी अगर आप doctor हैं या engineer हैं तो salary आप लेते होगे या business करते होगे यह दो major आपकी earning के source होगे salary में सबसे पहले में बात करता हूँ तो यह जो पहले वाला box है पूरे साल में जितनी salary आपने आपके account में credit हुई है या आपने cash लिया है including allowances आपने पूरे साल की salary लिखनी है 1st चुलाई 2017 से 30 जून 2018 तक अगर आप 18 की return फायल कर रहे हैं और जितनी salary बने उसका 10% जो है या आपने exempt जो है इनकम इसमें लिखना है क्योंकि ये medical allowance है ये चाहिए आप government employee हो चाहिए आप private में हो 10% medical allowance जो है ये exempt होता है तो ये आपने लाजमी लिखना है अपनी salary के साथ और ये सब के लिए ही होता है अगर आपको actual allowance 15% या 20% मिलता है तो वो नहीं लिखना आपने 10% ही लिखना है क्योंकि अच्छा जी ये जो 10% की बात कर रहे हैं बिल्कुल सही कह रहा है कि exempt है लेकिन ये terms of employment पे depend करता है जो exemption है second schedule के अंदर उसके अंदर दो तीन conditions है तो इस पे मैं मशवरा दूँगा कि इस तरह blankly आपने 10% माइनस नहीं करनी बलके देख लेना अगर आपको कोई facility medical facility मिलती है फिर ये allowance आपके लिए नहीं है और अगर आपको 15% जैसे इसने का allowance मिल रहा है जिस तरह मिलता है तो फिर उसमें से 10% आपने लेना इसकी calculation थोड़ी सी different है तो ये जो जब भी आप tax exemption क्लेम करेंगे तो वहाँ पे आपको जो है उस professional से रापता करना चाहिए जिसकी tax की sound knowledge है क्योंकि वो आपको exact facts बताएगा अगले 5 सालों में जब ये tax return audit होगी तो सबसे पहले tax के याई FBR के auditors exemption वाली income की तरफ जाएंगे क्या ये exemption इसने क्यों क्लेम किया है क्या वज़ा थी क्यों ये medical allowance था या senior teacher था या इसकी कोई और business income थी जो totally exempt थी जैसे start-ups और IT freelancers की होती है और मैंने आपको बताया इस तर पर exemption में gross salary आपने लिख दी उस पर तो वो खुश होंगे FBR वाले और rule भी यही कहता है कि gross salary आपने यहाँ पर डाली है बिलकुँ सई डाली है इसने pay और allowances में फिर कुछ special allowances होते हैं या कुछ expenses reimbursed होते हैं वो यहां होते हैं तो ये बाकी खाने भी भरे जा सकते हैं आपक आपकी जॉब पर डिपेंड करता है अगर आपकी काफी financial transactions है तो बेतर है कि फिर इसको अच्छे competent consultants से करवाएं लेकिन ज़्यादा दर लोगों की खासवार पर private sector में gross salary यहाँ ती है यह जो exemption claim करने की बात है कभी कबार आपको gross salary जो आपको tax reduction certificate दिया जाता है उस पर medical allowance माइ माइनस करके दी जाती है तो बहुत सरी चीज़े है आया यह allowance आपका बनता है exemption आपकी बनती है कि नहीं यह वह होगा हमेशा माइनस करना possible नहीं है और अब यह बात करेगा कि अगर आप यही amount as a business income करना है 10% ही allowed है आपको अब फिर business पे अपने click करना है अगर आपको trading या manufacturing का business कर रहे हो तो यहां पे यह fields है revenue की और expenses की हाजी बिलकुल वो कह रहा है कि अगर आप जो है न मतलब doctor engineer नहीं है आप बेशक आपका शायद professional लेकिन आपकी pharmaceutical दुगान फिर तो उस दुगान का revenue जो है और वो अगर as sole proprietor आपके नाम पे तो तब आपकी tax return में यह जिस तरह यह यह तो इन्हीं कि है मुहमद असुरूला तो यह अगर doctor है और यह pharmaceutical का काम करते है as a sole proprietor pharmaceutical का मतलब उनकी store है medicine का तो फिर वो manufacturing ट्रेडिंग वाले खाने भरेंगे लेकिन अगर वो अपनी consulting कर रहे हैं private practice कर रहे हैं तो जैसे यह other revenue उन्होंने बताए यहाँ पर वो skill करेंगे त तो यह जो business वाला section होता है यह अच्छी तरीके से वो लोग fill कर सकते हैं जिनका accounting background होता है उनको law भी पता होता है और तो income tax practitioners होते हैं chartered accounters होते हैं वो ज्यादा skilled होते हैं इस काम पे lawyers और professionals जो हैं वो इस portion को fill करने में काफी उनको difficulty हो सकती और वो incorrectly भी इसको fill कर सकते हैं बाक साथ आपको इसकी logic बताता जाओंगा इनको feel करेंगे लेकिन मैं अगर doctor और engineers की बात करता हूं तो services provide mostly करते हैं तो यहां पे आप other revenue में आएंगे और others में जो है ना box में पूरे साल में जो आपका turnover था जो revenue था approximately figure है तो approximately दे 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 अगर exact figure यहाद है तो exact figure इसमें add करें और calculate करें यहां पर आपके सारे expenses हैं जो business से related है यह personal नहीं है यह business से related expenses है इनको आपने जो जो related expenses होंगे आपने इनको feel करना है जैसे यह rent है आपने जो staff रखा है उसकी salaries है traveling convenience maintenance वज़रा का को expense है यहां पर friends याद रखिएगा कि अगर आपके पास exact figure ना हो तो approximately expenses की figure भी चल जाएंगी जो expense आपको accurate मिल सके वो आप बिलकुल accurate calculate करें और जितनी भी से related slips हों और कोई invices हों जो आपने पे किये हों तो वो आप संभाल के रखें यह advertisement भी है इसमें अगर कोई expense किया तो वो भी अगर business related insurance आपने कोई पे किया तो वो भी दे सकते हों नीचे आप देखें profit on debt अगर आपने अपने business पे कोई interest लिया हुआ है तो उसके जो लोन लिया हुआ है उसके उपर जो interest पे करोगे वो आपको यहां पे उसका credit मिलता है यानि कि expense आप उसको यहां पे ले सकते हो तो उसको पूरे साल में जितना आपने उसके उपर interest पे किया वो यहां पे लिख सकते हो नीचे सबसे आप देखें other indirect expenses में एक lump sum figure आप लिखने जो कि उपर वाले जितने भी expenses है क्योंकि हमें accept याद नहीं थे तो उनमें जो कमी रह जाएगी होगी वो पूरी हो जाएगी एक lump sum figure आपनी चलिकने इसको कहते हैं ठीक है जी तो इसने बिलकुल सही कहा कि basically एक तो personal expenses wealth statement के personal expenses वाले section में जाएंगे जो इस वीडियो के mid के बाद हम देखेंगे अभी हम first five minutes में तो यह बता रहा है कि आपने जो आपने rent पे किया है याद रखें इनको deductions कहते हैं और यह deductions तब allowed होती है जब आपने इनको through check किया हो अगर खासवार पर 10-15,000 रुपई से ज्यादा का expense है, rent है, salaries है, 10-15,000 से ज्यादा की per month तो आपने लाज़मन इनको check के through banking channel के through करना है क्योंकि यह जो 12,000,000 इसने income show की previous page पर वो सारी की स profit consider हो जाएगा, अगर यह expenses जो है ना सिर्फ cash पर हुए है, ठीक है, उसमें कुछ गुझाईश होती है, लेकिन मैं आपको बता दूँ कि अगर आपने, आप चाते हैं कि आपकी जो tax return है, वो जब audit हो उसका आने वाले सालों में, तो फिर जो है, यह expenses आपको proof करने पड़ेग तो आप अपने expenses वैसे भी internal control के point of view से cash पर न करें, पैटी cash रख लें, 10-15 जो पूरे हफ़ते में छोटे मोटे खर्चे है, बाकि सारे खर्चे head wise, चाहे वो internet का खर्चा है, चाहे वो salaries है, चाहे कोई advertisement है, आप bank को पैसे वापस करते हैं, कोई और indirect expenses हैं जो यहाँ पर mention नही नहीं है, तो आप जो है ना उन सारों की receipt हैं और basically अगर receipt आप उनके नहीं भी रखते तो banking channel से करने से और bank statement में उसको note down करने से कि यार यह expense इदर था, बाद में जब audit होता है तो आप explain कर सकती हैं, क्योंकि then again, professionals आपसे जैसे tax दोस्ती में हम जो आपको charge करें, वो इसी point of view स charge करें कि एक तो आपकी tax return फाइल करें, लेकिन हम यह भी करें कि इस तरीके से फाइल करें कि जब आपका audit हो, अगर आपका audit हो अगले 5 सालों में तो हम defend कर सकें और आपको additional tax liability ना पेकनी हो, बहुत सरे consultant जो इतने qualified नहीं हैं या जो figures आपसे data ही नहीं लेते, यानि कि आपके आपके पस कोई ना कोई accounting system या excel system होगा, जिसमें पूरे साल की, अब ये पूरे साल की बात हो रही है, पूरे साल की different expenses की कुछ bookkeeping, mental accounting, कुछ आपने की होगी, तो ये सारी यहां पे show करनी है, और उसके लावा एक और section है, जिसमें आपने business की balance sheet यहां पे show करनी है, अभी technical columns है, जिसमें कुछ expenses जो यहां दिये होते हैं, वो यहां डालके वापस यहां adjustment में डाले जाते हैं, तो यह जो business वाला section है, यह technical है, लेकिन अभी आपके understanding के लिए, इन्होंने, मुहमद नसुर अलरा ने, अपना finance expert का YouTube channel है, इन्होंने बड़ा अच्छा explain किया है, में आगे करती हैं, उसके बाद अगर आप foreign source income की बात करें, अगर आपकी बाहर से कोई income आ रही है, या आप बाहर भी कोई consultancy दे रहे हो, तो आपकी वो income normally exempt होती है, आप दर्मयान वाले box में जो income आपके बाहर से आई है, आपके account में आई है, यहां पे आप जो figure है, वो लिखना जो figure बनती है, वो total आप पुरे साल की figure यहां पे लिख सकते हैं, अच्छा जी, अब then again, you have to be very careful कि यह जो exemption है, एक तो यह foreign source income एज, यह जरूरी नहीं है कि यह जिस तरह कहरें कि बाहर से पैसे आ रहे हैं, तो वो foreign source में जाएंगे, वो remittance हो सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं, उस इन्होंने basic concept बिल्कुँ सही बताया है, कि अगर foreign source income है, लेकिन आया वो tax law के मताबिक foreign source है, जो एक doctor consultancy दे रहे हैं, वो salary किये, यानि employer-employee के relation में हो सकता है, वो किसी और में हो सकता है, royalty हो सकती है, कुछ भी हो, तो कहने हैं, foreign source income then again, एक tricky चीज है, और अगर simply यहां put करने से और वो भी exempt के column में बात नहीं मनेगे, कैलकुलेट करें साथ आप इसको, इसके साथ अगर कोई आपकी agriculture income है, वहां से आपको agriculture income आती है, वो भी दरम्यान वाले box में लिखनी है, FPR में तो यह एक्जेम्ट है, लेकिन अगर आप यहां पे लिख देंगे, तो provincial authorities आपको notice तो यह दियाद से लिखनी है, अगर है तो लिखें, otherwise इसको रहने दें, बिल्कुल यह सही कहरा है, वह recently law or high court का फैसला भी है, कि 2013 के बाद वाले उनको भी notices जारी है और से पहले भी उनकी tax return को देखते हैं, तो agriculture income exempt है, clearly लिखाव है income tax law में, और वो exempt है income tax है, लेकर जो provinces उसक tax करते हैं, वो एक different कानून है, तो उसके मताबक उनको, और उसका कानून कुछ ऐसा है, मैं देख रहा था कि basically 12.5 एकर से ज्यादा अगर हो, तो वो income जो है न, एकर वाइस भी होती है, और एक और measures से भी होता है, तो एक दो measures हैं, जिससे ज्यादा हो, तो फिर आपको pay करना पढ़ता है, तो then again, consultant से ज़रूर करें, और जो है कहते है, agriculture income लाजमन शो करें, क्योंके government भी उसको document करी है, तो वो भी एक बहाना बनता है, आपकी tax return को reopen करने का, याद रखे कि audit तो routine में होता है, लेकिन जो tax return है, अगर उनके पास को information आ गई, आपकी agriculture income की और वो आपने ड tax return और वाल स्टेटमेंट reopen कर सकते हैं, जी फ्रेट्स, जब आप नीचे आएंगे, tax chargeable में तो इसमें different heads आपको नजर आ रहे हैं, आप से जो most related है, वो adjustable tax, आप इस पे क्लिक करें, यहाँ पे वो सारी चीज़ें आ रहे हैं, जहाँ पे आपने टेक्स पे की हैं, सबसे पहले तो जो employer ने आपका tax deduct किया है, salary of employees, इसके सामने आपने पूरे साल की figure, जितना भी tax cut आ है, वो जमा करें हर महिने का, जुलाई से लेकर जून तक और जमा किया हुआ, टोटल figure यहाँ पे mention करें, और calculate करें साथ, यह आप अच्छा जी, बिल्कुल सही कह रहा है कि यह जो salary है, लेकिन यह जो salary of employee थी, क्योंकि इसने 2014 की tax return open की थी है, अगर कि आप 2018 की या 2019 की open करेंगा, तो उसमे salary of federal government, salary of federal employee, provincial employee, corporate employee and others, तो फिर इसमें अपने, अपनी employer के status के मताबिक, जो उसने आप से deduct किया है, वो जह हैना आपने mention करनी होगी, और फिर यह कुछ और, जह हैना, deductions भ बताता है, जो आप से, अगर साल के दौरान विद होल्ड हुए है, तो आप यहाँ adjustable tax में जो चीज़ भी डालेंगे, वो सबसे पहले आपकी tax liability खतम करेंगी, और उसके बाद जो है, वो इसको, जो है, जिसको कहते हैं, कि वो आपका refund create करेंगे, तो tax दूस्ती में भी हमारी कोशिश ही है, कि आपको aware करेंगे, बहुत सारी जगों से आपकी tax deduction होती है, तो आपका tax refund claim होना चीज़ है, तकरीबर दस बारा मिनट होगे है, और मैं चापी राइट के रूल्स के मतावी हम जो income tax return यह समझा रहें, उस तक मैदूद रहेंगे, अगर आपने इसके बाद ज जब तक यह tax return फिल करते हैं, और अगर इसमें कोई law की amendment चाहिए होगी, तो मैं इसको pause करूँगा, और आप इसको देखें, इन्होंने procedure wise बड़ा अच्छा समझाया हुआ है, doctors और engineers यानि कोई भी professional इस तरह अपनी tax return भर सकता है, और अगर खुद नहीं time भरने के लिए, तो consultant को जो है न, appropriate data दे सकते हैं, क्योंकि consultant हो सकता है, mobile, internet और और चीजों पर जहां पर आपसे tax कटा है, वो सारी data आपसे ना ले सके, या आपको communicate ना कर सके, क्या मुझे दे, तो आप जितना करेंगी अपने लिए refund उतना ज्यादा create करेंगे, आपका benefit होगा, तो read कर सकते हो, ज यहां पे वो भी लिख सकते हो, क्योंकि यह property थी, और यहां पे थी, ठीक है, जितना tax उन्होंने काटा है, वो यहां पे लिख हैं, और उसके बाद उनसे इसका certificate भी demand करेंगे, जी आपने जो मिरा tax काटा है, वो भी मुझे certificate दें, इसी तरह आप, बिल्कु सही कहरा है, certificate और आपकी help के लिए, अब जो है, FBR मालुमात, अगर आप FBR.GOE.PK पर जाएंगे, तो FBR मालुमात में जो बैंकों ने काटा है, जो और लोगों ने काटा खासवार पर अगर आप business कर रहे हैं, as a doctor, engineer, as a provider, तो आप अगर companies को, जो है न, corporates को या ऐसे withholding agents को अपनी services देंग है, तो उसको कैसे income from business में show करना है, और वो जो आपको corporate से मिलेगा consulting के बाद, वो जिस पे income tax withhold हुआ है, उसको separately, जो इस वीडियो में नहीं है, उसको separately show करना है, तो basically tax जब withhold हो जाता है, तो उस income की nature थोड़ी सी change हो जाती है, और ये सारे certificates आपने लेने हैं, और ये FBR मालुम में सारी figures available है, आज तो और पर tax year 2019 के लिए तो updated होंगी, तो हम भी अपने clients के लिए वो data use करेंगे, उनको भी remind करने के लिए, और आप खुद भी जो है na FBR मालुमात देखें, और FBR का नादरा का system भी देखें, जिसको tax profiling system कहते हैं, ताकि जहां भी tax कटा है, आपको पता हो के वो transaction आप से linked है, और आपने उसको claim करना adjustable tax में आपका benefit भी है, और आपकी income tax की reporting correct होगी, खास दोर पे अगर आप किसी important position पे बैठे हैं, जहां पे आपकी tax return बाद में challenge होगी, चेक होगी, तो जैसे election commission होता है, या आपके अपने doctors के board के, और वगयर वगयर के elections होते हैं, य आपकी tax return completely fill हो, आपकी financial transaction से, या आगे मजीद बताते हैं, आपने employer से भी कह सकते हो, कि मुझे rule 42 का certificate दे हैं, जो आपने मेरी salary से tax काटा है, यह जो bank आपका tax काटता है, या आप अपनी bank statement से भी verify कर सकते हो, calculate कर सकते हो, या आप bank को request कर सकते हो, कि वो एक page का letter लिख के आपक आपने यहां पे add करना, account number लिखेंगे और उसके सामने जो भी tax उसका कटा है, पूरे साल में वो लिखेंगे, सिर्फ इसी साल का लिखना है, जिस साल की आप return file कर रहे हो, ना पिछले साल लेने हैं, और ना ही कोई और period लेना है, जुलाई से जून, यह period आपने याद रखन है, यह motor vehicle की, अगर कोई आपने transfer fee पे की, उस पे कोई आपने tax पे किया है, तो उसका number लिखें, गाड़ी का, model लिखें, और यहां पे इसको add करें, और जितना tax पे किया, वो आप यहां पे claim कर सकते हो, जिसको okay करें, इसमें यहां पे आप tax game out लिखें, आप नीचे की तरफ आएंगे, तो आप नीचे देखें कि, motor vehicle tax, अगर आपने यह under section 234 किया है, तो वो ले लें, इसके लावाँ यह mobile phone, telephone, जितने आपके number है, प्लस करें, उनको add करें यहां पे, इसी तरफ आप add करते हैं, जितने number आपके नाम पे हैं, और उनका जो जो tax की deduction हुई है, वो यहां पे लिख सकते हो, यह आप help line पे call करके बूट सकते हो, कि मेरा tax कितना कटा था, या उनका प्रोफाइल आप online बना के, लॉग इन करके, वहां से भी देख सकते हो, अगर आपने कुछ tax pay किया है, तो भी यहां पे आप ले सकते हो, जो नादरा का tax profiling system है, वहां आपकी travel history आ रही होगी, तो अगर आपने travel किया और first class से किया है, तो उसमें deduction होते हैं, economy class में नहीं होती, लेकिन हर साल के rules थोड़ा थोड़ा change भी होते हैं, तो आप check कर सकते है relevant rule, लेकिन income tax deduction होती है, आप देखें काफी सारी चीजों पर, जिसमें tickets भी हैं, और आगे भी यह बतारा है, जो marquis और bank hotel आपको invites देते हैं, उसके ओपर income tax जो है, अगर उनने चार्ज किया है, आपके नाम पर तो आप यहां पर claim कर सकते हो, इसके लावा यह नीचे काफी च purchase करते हो, किसी distributor से, dealer से, wholesaler से, उसने अगर कोई tax काटा है, आपका और इन्वाइस पे mention है, income tax with holding tax, तो फिर वो यहां पर ले सकते हो, यह याद रखिएगा, just with holding tax, या income tax के नाम से, जो amount आपके deduct हुई है, किसी भी जगा, वो ले सकते हो, अगर education आप, इसमें बिलकुल, इसम pharmaceutical काम करें, तो basically, जो supply chain होती है, manufacturer के बाद, distributor होता है, dealer होता है, wholesaler होता है, यह भी पाबंद है, कि जब आगे retailer को बेचेंगे, तो वो करेंगे, और जब इनको बेचते हैं, for example, मैं भी शायद, आप distributor हैं, किसी brand के manufacturer से direct ले रहे हैं, क्योंकि आप medical specialist है, या engineer है, तो आप किसी company से ले रहे हैं, और वो आगे distribute करें, आप distributor भी हैं, क्योंकि आप technical knowledge भी रखते हैं, तो आप से जो tax deduct हुआ होगा, वो यहां आप claim कर सकते हैं, then again, वो depend करेगा, कि आप यहां adjustable में claim कर सकते हैं, या full and final में आपने show किया है, जहां आप claim नहीं कर सकते हैं, तो different किसम की scenario है, ले general public है, तो इस scenario में जो taxes वगहरा आप से wholesaler distributor ने काटे हैं, वो आप claim कर सकते हैं, और आपका business इतना expanded नहीं है, जैसे चुखताई labs हो गया, या कोई बड़े brand नहीं है, आपके regular या बिलकुल normal एक person, दो person का है, और आप ही sole proprietor है, अपने business का as a doctor, और आप salary भी अपने private practice से, plus बच्चों के education पे अगर तो different modes हैं, जो अपने बच्चों के pay की है, उन्होंने tax काटाई income tax, तो वो भी यहां पे लिख सकते हो आप, इसे calculate करें ताकि system refresh हो जाए आपका, जी, उसके बाद आप यह competition में सबसे नीचे आएंगे, अब friends यहां पे अगर देखें, तो यह आपक refundable tax show कर रहा है, admitted के सामने zero है, बिल्कुल, admitted का मतलब के tax pay करना है, अब इसका मतलब refundable अगर आगया है, तो it means के कोई tax आपने pay नहीं करना है, यह बड़ा अचा बताया है कि system basically tax liability आपकी calculate करता है, और आपकी taxable income different sources से, यानि salary से, और business, बिजनस देखें, normally salary gross basis पे, आठ लाग आपकी आठ लाग उसमें से सिर्फ वो exemption minus होके 7,20,000, business जो है, उसमें ये खुब सूर्ती है कि आप अपनी sales में से अपने business expenses minus कर सकते हैं, लेकर वो तब allowed होंगे, जब banking channel के तरू, cross check के या checks के तरू अपने payment की हो, उसकी documentation और उसके back पर कोई accounting system जरूर हो, Excel based हो, QuickBooks हो, या आ profit आया है, after deductions, income में से तो उसको दोनों को add किया, ये उसकी total taxable income बनी है, और ये जो है, उस पर tax calculate किया है, कि 10,00,000 पर कितना tax बना, क्योंकि tax year 2014 की ये example दे रहा है, तो उस वक्त tax rates कम थे, तो इसलिए ये amount बनी है, लेकर आगे जो इसने admitted tax liability की बात किया, वो ये है, कि अग अगर आपने ये adjustable taxes नहीं डालते हैं, जो आपसे already साल के दौरान कड़े, तो फिर ये तो पूरा 42,560 आपके admitted tax liability होगी और ये tax return दो वजों से file नहीं हो सकीगी, एक तो वो कहेगा wealth statement file करो इस से पहले, जो 116 की statement होती है, जो इस वीडियो में आप आगे जाके देख सकते हैं और अच्छे तरीके से बताई हैं, और उसमें भी obviously कुछ legal चीज़ें हैं, वो फिर आप किसी और टाइम ये बनाएंगे ये किसी और वीडियो पर wealth के अवारे से बताएंगे, जो है, और दूसरा ये admitted tax liability अगर यहाँ शो रही होगी, तब भी वो income tax return को file होने नहीं देगा, और इन्हों ने, finance expert ने ये भी बताया है कि e.fbr पर जाके चलान कैसे बनाया जाता है, टैक्स का जो फिर आप cash में भी पे कर सकते हैं, ऑनलाइन भी पे कर सकते हैं, इसको इनकी वीडियो को wind up करते हैं, अब मैं इसको, क्योंके मैंने चलान भी बनाके end पर दिखाना है, इसल टू से टू मिलियन कर देता हूँ, फ्रेंड्स ये वीडियो मैंने special doctors और engineers के लिए बनाई है, या जो service providers है mostly, आप से related जो चीज़ें हो, वो आप यहाँ पे add करोगे, जो आप से related नहीं है, उनको just information के लिए देख लीजिएगा, ठीक है, वैसे मैंने जितना ज्यादा working हो सकत लिए थी, वो मैंने की थी, अब देखें, एडिमिट्री टेक्स में उसने ये 66,560 जो है, ये mention किया है, ये हमने चलान बना के जमा करवाना है, और इसके साथ attach करना है, और फिर हमारी ये return जो है, ये submit होगी, जब ये return की working आपकी complete हो जाए, तो आप इसको print पे click करें, तो draft draft जो है आपको ये देदेगा, अभी हमने submit नहीं की, तो ये print का draft जो है पीडियाफ में आपके पास आजाएगा, इसकी हमें जो है, जो है, जब हम wealth statement की working करते हैं, वहापे भी, और वैसे भी एक नजर आपको देखने के लिए असानी होगी, किया जीज़ उसे ने show की या और चैनल का, यानी finance expert का, नसरullah का, और कि उन्होंने बड़ी अच्छी मुफीद वीडियो बनाई है, जिसमें उन्होंने step by step फिर उसको explain किया है, अपना number वगरा भी दिया है, whatsapp और यहीं लहोर में practice करते हैं, तो tax दोस्ती के center तो पाक्स्तान के अर्शेर में है, including लहोर, और जो है, यह return जो है, जब यह download होती है, तो यह declaration लिखा होता है, और आगे आपका ID card number लिखा होते हैं, क्योंकि वो ही एक individual, चाहे वो business कर रहा है, salary कर रहा है, वो ही उसका NTN है, अलग से NTN अब नहीं बनता, सिर्फ E enroll होते हैं आप IRS में, और उसके बाद जो है, तो tax return बहुत अबरदस्तिनों ने बनाई है, इसके लावा इनकम tax for housewife बनाई है, वगयरे वगयरे, तो इन्शाला जितना मौका मिलेगा, finance act पर बात करेंगे, इस तरह के practical चीजों पर बात करेंगे, ताकि आपको in-depth idea हो, कि कैसे आपने अपना data जमा करना है, जब तक tax दोस्ती का app नहीं कि क्लाइंट को बेजते हैं, क्लाइंट उसको देखता है, understanding में obviously difficulty होती है, उनको लेकर उनको मोटी-मोटी बात समझाती है, और हम फिर मौका देते हैं कि हमारे साथ discuss कर लें, लेकिन कोई data information ना रह जाए, कोई income source या कोई asset या liability ज़रूरी ना रह जाए, तो आप इनके channel को subscribe करें, at finance expert, और हमारा website है, taxdoosti.com, जिस पर हमारा blog भी है, और जहना इसको इस पर आप देख सकेंगे थोड़ी देर में, और helpful checklist, salurated person के लिए ये है, और business individual, यानि doctors, engineers की बात हो रही थी, chefs की बात हो रही थी, professionals की, वो ये list download कर सकते हैं, जिसमें काफी detail में बताया गया है, कि आपको कौन-कौन से documents हैं, जिस से आपके tax return होगा, उसके लावा ये video हम यहां learn tax law के section में भी डालेंगे, जहां पे withholding taxes, FTR और इस तरह की चीज़ें हैं, जो technical हैं, जो लोग technical और थोड़ा सा interesting पसंद करते हैं, उसके लावा हमारे YouTube channel के उपर, आप जो popular, most popular हैं, जो बहु reference, tax master class technical है, और जो हमारी recent होती है, चाहे वो कुछ थोड़ी मजाख से related हों, या reminders हों, हमारे tax lost की तरफ से, या finance act पे जो commentary हो रही है, ताकि आपको पता चले कि इस साल आप पर कौन सा कानून लग रहा है, उसके अलावा different categories है, benefits of being a tax file, practical tax के head के नीचे भी आपको ये video नज़ students के लिए, तो ये सारी यहाँ पर आपको नज़र आएंगी, मैं हूँ आपका tax दोस्त और tax host Anthony Williams, आप देख रहे हैं tax दोस्ती reporting videos, thank you very much